हेलो दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं UPSC परीक्षा ONLINE क्लासेस में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं अपने इस वीडियो में RRB NTPC और group d के लिए 2021 में जो परीक्षा संभावित है उस परीक्षा के लिए हम कई सारे संभावित प्रश्नों को आपको इस वीडियो सीरीज़ के थ्रू दे रहे हैं। और इस वीडियो सीरीज़ में हम डेली 100 क्वेश्चंस को कंप्लीट करते हैं और आज भी हम 100 क्वेश्चनों को कंप्लीट करने वाले हैं और ये क्वेश्चन सारे आपके वन लाइनर होंगे। ठीक है, ज़्यादा समय ना व्यतीत करते हुए हम एक रिवीजन वीडियो के तहत इन वीडियो को कंप्लीट कर रहे हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, सुकन्या समृद्धि योजना संबंधित है। तो देखिए सुकन्या समृद्धि समृद्धि योजना, ठीक है, कहाँ की है? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से संबंधित है ये। ठीक है, इसमें जो क्या है बचत योजना है एक ये। ठीक है, आधुनिक प्रिंटर की गति को मापा जाता है। तो देखिए पृष्ठ प्रति मिनट के हम क्या करते हैं, आधुनिक प्रिंटर की गति को नापते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, स्टेम सेल का उदाहरण होता है। तो देखिए नाभिरज्जु, ठीक है, भ्रूण और भ्रूणमूलीय, ये सभी क्या होते हैं, स्टेम सेल के उदाहरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान सम्राट अशोक किस वंश का था? तो ये आपका मौर्य वंश का था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपना यूरिया सोना उगले, अपना यूरिया सोना उगले किसने शुरू की है? तो देखिए ये हमारे मंत्री हैं, ठीक है, डी वी सदानंद गौड़, इनके द्वारा ये शुरू करी गई योजना है। क्वेश्चन नंबर छः है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे संस्करण में शीर्ष राज्य कौन सा रहा है? तो देखिए तीसरे संस्करण में महाराष्ट्र जो था वो शीर्ष राज्य रहा है। क्वेश्चन नंबर सात है, किसे सिस्को यूथ लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है प्रिया प्रकाश। क्वेश्चन नंबर आठ है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती होती है। तो देखिए तेईस जनवरी को होती है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती। तो ये हमारे, ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं इस सीरीज़ में और सभी क्वेश्चन हमें कंप्लीट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या रहा है कि ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो देखिए कटरीना सक, सकेला रोपोल, सकेला रोपोल। नेक्स्ट है हमारा दमन और दीव की राजधानी क्या है? तो देखिए दमन इसकी राजधानी है। फिर क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो इनका नाम है कलहण। फिर क्वेश्चन नंबर बारह है, जीवों और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण को और अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसको हम बोलते हैं पारिस्थितिकी। स्मैश शब्द किस खेल से संबंधित है? तो देखिए स्मैश शब्द जो है बैडमिंटन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था, तो ये करवाया था शाहजहां के द्वारा। ठीक है, दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था शाहजहां ने। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, श्रीलंका को किस वर्ष डोमिनियन ऑफ सीलोन के रूप में स्वतंत्रता प्रदान की गई? तो देखिए 1948 में इसे डोमेन ऑफ श्रीलंका के रूप में मान्यता प्राप्त हुई थी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है बुद्धिमान आदमी। क्या होता है? बुद्धिमान आदमी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस देश को 2011 में स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी? तो देखिए दक्षिणी सूडान को यहाँ पर 2012 में स्वतंत्रता मिली है। क्वेश्चन नंबर 18 है, कंप्यूटर के निर्माता या उपयोगकर्ता द्वारा एक बार प्रयोग किया जाने के बाद किसमें हम संशोधन नहीं कर सकते? तो देखिए रोम, ठीक है, रीड ओनली मेमोरी, इसमें हम क्या कर सकते हैं, संशोधन नहीं कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, जलियांवाला बाग हत्याकांड का आदेश किसने दिया था? तो इनका नाम है colonel Reginald Dyer, colonel Reginald Dyer. Question number 20 है, रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। तो देखिए रेटिना पे जो प्रतिबिंब बनता है कैसा बनता है, उल्टा बनता है, ठीक है, कैसा बनता है, उल्टा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विश्व आर्थिक फोरम की पचासवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये कहाँ किया जाएगा, स्विट्जरलैंड में किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, रेडियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है? तो देखिए पिच ब्लेड से प्राप्त किया जाता है रेडियम को। क्वेश्चन नंबर 23 है, 14 जुलाई 2015 को उड़ान भरने वाला नासा का पहला अंतरिक्ष यान कौन सा था जिसका उद्देश्य प्लूटो की ग्रह प्रणाली पर आधारित डेटा एकत्रित करना था? तो देखिए यहाँ पर नाम है इसका न्यू होराइजन्स, ठीक है, याद रखिएगा न्यू होराइजन्स इसका नाम है। क्वेश्चन नंबर 24 है, 2016 में दुनिया की सर्वप्रथम तेजी से असर करने वाला रैबिज रोधी दवा को लॉन्च किया था। तो देखिए भारत ने इसको लॉन्च किया था 2016 में। क्वेश्चन नंबर 25 है, NaCl किसका रासायनिक सूत्र होता है? तो देखिए NaCl नमक का रासायनिक सूत्र होता है। किसका होता है? नमक का। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन नंबर 26 दोस्तों कह रहा है यहाँ पर 2019 रग्बी विश्व कप की मेजबानी की थी। तो देखिए जापान ने की थी इसकी मेजबानी। क्वेश्चन नंबर 27 है, एक सर्किट का प्रतिरोध दुगना कर दिया जाता है तो वोल्टेज को समान रखने के लिए सर्किट में प्रभावित विद्युत धारा को आधी घट जाएगी। तो देखिए विद्युत धारा जो होती है उसको आधा घटाना हमें पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 है, भारतीय संसद भवन का डिजाइन किया था। तो देखिए एडविन ल्यूटियंस और दूसरे व्यक्ति थे हार्बर्ट बेकर, इन दोनों व्यक्तियों ने भारतीय संसद का क्या करा था, निर्माण किया था। क्वेश्चन नंबर 29 है, मूल तत्वों की आवर्त सारणी बनाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो इनका नाम था मेंडलीफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 30 है, एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ पर है? तो ये आपका कहाँ पड़ता है, असम में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31 है, ड्रैगयाम ऐप किसने लॉन्च किया है? तो देखिए झारखंड के द्वारा लॉन्च किया गया है ड्रैगयाम ऐप। ये ड्रैगयाम नहीं होगा, यहाँ प्रज्ञाम होगा, पी होगा, ये थोड़ा गलत लिख गया है, ठीक है, पी होना चाहिए क्योंकि प्रज्ञाम होता है झारखंड में, अभी प्रज्ञाम ऐप को लॉन्च किया गया है, ठीक है। द डेथ ऑफ जीसस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका नाम है जे एम कोटजी, ठीक है, क्या नाम है, जे एम कोटजी। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहा है दोस्तों, अप्रैल 2020 में संयुक्त राष्ट्र संयुक्त, संयुक्त राष्ट्र संयुक्त पेंशन कोष, तो ये हमारा क्या हो गया, योजना हो गया, ठीक है, योजना नहीं ये अ, क्या है हमारा एक आयोग है। संयुक्त राष्ट्र संयुक्त पेंशन कोष के महासचिव पद से इस्तीफा दिया है। तो देखिए इस्तीफा किसने दिया है, सुधीर राजकुमार के द्वारा यहाँ पर क्या करा गया है, इस्तीफा दे दिया गया है। फिर लिखा है हमारा कोप्स 26 जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। तो देखिए कहाँ पर किया जाएगा, ग्लासगो में किया जाएगा। कहाँ पर, ग्लासगो में। क्वेश्चन नंबर 35 है, मगध का प्रथम राजवंश कौन सा था? तो ये हर्यक वंश था, मगध का प्रथम राजवंश। क्वेश्चन नंबर 36 है, गुजरात को दिल्ली सल्तनत में मिलाया था। तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा गुजरात को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है 37 और 37 क्वेश्चन क्या रहा है कि राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब होता है? तो देखिए 19 जनवरी को ही मनाया जाता है। बीजेपी के वर्तमान राष्ट्रीय अध्यक्ष का नाम क्या है? JP Nadda. One nation one ration card योजना कब से लागू हुई? 1 जून 2020 से। कृषि भूमि को पट्टे पर देने वाला पहला देश का राज्य कौन सा है? उत्तराखंड है, जिसने अपनी भूमि को क्या करा है, कृषि भूमि को पट्टे पर दिया है। भारत के पहले मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? सुकुमार सेन है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब होता है? 24 जनवरी को होता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब होता है? ये भी 24 जनवरी को होता है। तो देखिए दोनों 24 जनवरी को होते हैं, इसलिए सेम सेम लिखा गया यहाँ पर। किस देश ने दुनिया का सबसे छोटा सोने का सिक्का बनाया है? तो देखिए स्विट्जरलैंड के द्वारा दुनिया का सबसे छोटा सोने का सिक्का बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 45 है, वुमेन विद व्हील्स योजना संबंधित है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से। ठीक है, वुमेन विद व्हील्स योजना का संबंध किससे है? इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है दोस्तों, CRISPR C R I S P R का क्या अभिप्राय है? तो ये देखिए clustered regularly interspaced short pendo palindromic repeats, तो ये इसका क्या है, पूर्ण रूप है। राम खेलिया किस राज्य का लोक नृत्य है? तो देखिए बिहार का लोक नृत्य है राम खेलिया। मानव शरीर में मौजूद कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? तो देखिए लाल रक्त कणिकाओं में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। किस ग्रह पर कोई भी चंद्रमा नहीं है? तो इसका देखिए आंसर क्या हो जाएगा, बुध और शुक्र ऐसे दो ग्रह हैं जिनका अपना कोई भी चंद्रमा नहीं है। भारत के प्रधानमंत्री के पद हेतु नामित व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए? तो देखिए 25 वर्ष होनी चाहिए मात्र आयु। ओडिशा दिवस कब होता है? 1 अप्रैल को ओडिशा दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 52 है, सनराइज मिशन की घोषणा की गई, तो देखिए नासा अमेरिका के द्वारा। ठीक है, तिरपन क्वेश्चन क्या रहा है कि मोदी किचन संबंधित है, तो देखिए तमिलनाडु से संबंधित है। ठीक है, मोदी किचन योजना को कहाँ लागू किया गया? तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर चौवन है, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हुए? तो ये शुरू हुए हैं नागर शैली में निर्मित होना। ठीक है, तो भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में शुरू हुए हैं? नागर शैली में ये निर्मित हुए हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कह रहा है ब्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? तो देखिए बिपाशा, ठीक है। एक कुंभा नदी पूछेगा तो कुंभा का याद रखिएगा काबुल, ठीक है। फिर इसके बाद हमारा उनचास डिग्री समांतर रेखा किसके बीच में है? तो देखिए यूएसए और कनाडा के बीच में है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, बुम्बकूप कहाँ पाए जाते हैं? तो देखिए अवसादी शैलों में बुम्बकूप का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, भारत का सबसे बड़ा द्विपक्षीय दानदाता देश है। तो देखिए द्विपक्षीय दानदाता देश कौन सा है? जापान है। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, गरीबी हटाओ का नारा दिया था। तो देखिए पंचवर्षीय योजना के दौरान गरीबी हटाओ का नारा जोरों पर दिया गया था। क्वेश्चन नंबर साठ कह रहा है दोस्तों यहाँ पर, कह रहा है कि 2013 में प्रक्षेपित किया गया भारत का पहला विशेष रक्षा उपग्रह कौन सा था? तो इसका नाम था जी सैट सेवन, भारत का पहला विशेष संबंधित था रक्षा से उपग्रह, ठीक है। महिलाओं को पहली बार ओलंपिक खेलों में सभी प्रतिस्पर्धाओं में हिस्सा मिला था। तो देखिए 2012 में महिलाओं ने सभी प्रतियोगिताओं में क्या करा था, अपना हिस्सा लिया था, ठीक है, मतलब मिल गया था इनको। बाह्य अंतरिक्ष में यात्रा करने वाला प्रथम मानव कौन सा था? तो इनका नाम है यूरी गैगरिन। क्वेश्चन नंबर तिरसठ कह रहा है भारतीय संविधान में आपातकालीन शक्तियाँ ली गई हैं। तो देखिए आपातकालीन शक्तियाँ ली गई हैं जर्मनी से। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कैंसर, कैंसर कह रहे हैं केसर की खेती की जाती है। तो देखिए जम्मू कश्मीर में केसर की खेती की जाती है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है किस जर्मन वैज्ञानिक ने एक्स किरणों की खोज की थी? तो इनका नाम है विल्हेम रोंटजेन, ठीक है, क्या नाम है? Wilhelm Roentgen. नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है स्वतंत्रता पूर्व फ्रांसीसी कॉलोनी थी। तो देखिए पौंडीचेरी, पटना और गोवा, ये तीनों क्या थी? फ्रांसीसी कॉलोनियों में से थी। पशुओं की प्रजाति ज़्यादातर किस कारण विलुप्त प्राय हो रही है? तो देखिए आवास विखंडन के द्वारा जो पशुओं की प्रजाति हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्या होती जा रही हैं, लुप्त होती जा रही हैं, विलुप्त होती जा रही हैं। पाहुल, पाहुल को किस सिख गुरु ने चलाया था? तो देखिए गुरु गोविंद सिंह के द्वारा पाहुल को चलाया गया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, क्वेश्चन नंबर हमारा उनहत्तर है, अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक क्या था? तो देखिए कमल और रोटी। भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है? तो देखिए संसद में अवशिष्ट शक्तियां दी गई हैं। परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? मुख्य चुनाव आयुक्त। सरकारियां आयोग किस विषय से संबंधित होता है? देखिए केंद्र राज्य संबंध की जांच से, ठीक है, तो सहकारिया आयोग संबंध है केंद्र राज्य संबंध की जांच से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, क्या रहा है कि ग्रीनलैंड की खोज की थी? तो देखिए रॉबर्ट पीरी के द्वारा ग्रीनलैंड की खोज की गई थी। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो देखिए रॉड सॉल्ट एंजल। लाल तारा की संज्ञा दी जाती है तो देखिए मंगल को दी जाती है। फिर अगला क्वेश्चन है अनटार्ड का प्रथम सम्मेलन कहाँ और कब हुआ? तो देखिए जिनेवा में उन्नीस में ये सम्मेलन हुआ था अनटार्ड का। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो देखिए मनीला फिलीपींस की राजधानी में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, कोणीय संवेग की बीमा होती है M L two minus two, ये आप याद कर लीजिए, काफ़ी अच्छे से याद कर लीजिए, आपको गारंटी से आपको ये मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ तक के हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब आगे देखते हैं, थोड़े से और बचे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है कि अरब क्षेत्र की पहली महिला रक्षा मंत्री कौन बनी है? तो इनका नाम है जीना अकर। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस होता है। तो देखिए पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस होता है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत किस स्थान पर है? तो डेमोक्रेसी इंडेक्स में ये वन सेवेंटी नाइन पर है, ठीक है, यहाँ लिखा नहीं है, वन सेवेंटी नाइन है। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको कहते हैं? तो देखिए सीपीयू को कहा जाता है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 किस राज्य में संपन्न हुए? तो देखिए असम में संपन्न हुए। पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया? तो देखिए अक्किथम अच्युतन नंबूदरी को दिया गया। प्रोजेक्ट टाइगर कौन से वर्ष शुरू हुआ? तो 1973 में शुरू हुआ था प्रोजेक्ट टाइगर। ब्रह्मपुत्र नदी किन किन देशों में बहती है? तो भारत, चीन और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। नेक्स्ट है कनिष्क की राजधानी क्या थी? तो देखिए पुरुषपुर, ये वर्तमान में पेशावर के नाम से जानी जाती है, पाकिस्तान में है। अनुच्छेद 75 संबंधित है, तो देखिए मंत्री परिषद से अनुच्छेद 75 संबंध रखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दे रखा है, संविधान में अवशिष्ट शक्तियाँ किसमें निहित हैं? तो देखिए संसद में निहित है। रिपीट हो गया ये क्वेश्चन, अभी मैंने पढ़ाया था कुछ देर पहले। हुबर बांध कहाँ पर है? तो देखिए कोलोराडो नदी पर है। प्लास्टिक मनी किसको कहते हैं? तो देखिए क्रेडिट कार्ड को प्लास्टिक मनी कहा गया है। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ पर है? हैदराबाद में है। द्रव्य की चौथी अवस्था क्या कहलाती है? प्लाज्मा कहलाती है। और कृष्ण छिद्र का सिद्धांत प्रतिपादित किया था चंद्रशेखर राव के द्वारा। प्राकृतिक रबड़ बहुलक है आइसोप्रीन का। और क्वेश्चन नंबर छियानवे है, हाइड्रोजन बम का सिद्धांत आधारित है नाभिकीय संलयन पर। झूमर किस राज्य का नृत्य है? असम का। और आदि शंकराचार्य का जन्म हुआ था, तो देखिए केरल में आदि शंकराचार्य का जन्म हुआ। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे कह रहा है कि दिगंबर जैन अनुयायी थे, तो देखिए किसके अनुयायी थे? भद्रबाहु के अनुयायी थे दिगंबर जैन। क्वेश्चन नंबर सौ कह रहा है बीजक किसकी कृति है? तो देखिए कबीर की कृति है बीजक, ठीक है। तो ये हमने आज अपनी वीडियो में क्या करा है, हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट करे हैं, ठीक है। और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इनको आप करिएगा, ठीक है, और कॉपी में नोट कर लीजिए और साथ ही साथ इसको दस बार देखिएगा वीडियो को, तो आपको हंड्रेड परसेंट याद रहेंगे और गारंटीड आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे इसमें से, ठीक है। तो आज मैं इसको यहीं पर रुकता हूँ, कल मिलता हूँ आपको नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।